Hello friends, welcome back to my channel. मैं NishaDosaya आज आपको बताऊंगी सर्कुलर स्लीव्स, इसे Bell Sleeves भी आप बोल सकते हैं। डबल लेयर में हम ये स्लीव्स बनाएंगे और लुकिंग वाइज बहुत अच्छी होती है दिखने में भी ये। तो आप ये स्लीव्स सूट में, ब्लाउज़ में, वन पीस में या टॉप में या बच्चों की फ्रॉक में किसी में भी बनाएंगे आप तो उसमें बहुत ही अच्छी लगती है ये लुकिंग वाइज। तो इसे बनाने के लिए अभी आप तक अभी तक आपने मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. तो इसके लिए हमने क्या किया है, पहले हमारे लाइनिंग पर हमने इसको स्लीव्स को कट कर लिया है, नॉर्मल स्लीव्स है, और इसको ब्लाउज़ के फैब्रिक पर इसको अटैच किया है हमने। इसके लिए हम इसको कर लेंगे उल्टा, सीधा पार्ट हमारा अंदर की साइड रहेगा और इसका बॉटम हम फिनिश करेंगे सबसे पहले। तो इसकी बॉटम पर हम ये सिलाई लगा देंगे। इस सिलाई को कंप्लीट करने के बाद हम इसको कर लेंगे सीधा। तो बॉटम फिनिश हमें पहले करना होता है। अगर अस्तर वाला या लाइनिंग वाला आप नहीं बना रहे हैं तो उसके लिए आप सिंगल ही इसको पलटते हुए स्लीव्स को कंप्लीट कर सकते हैं। इसमें हमारे वर्क है सिल्वर में है, तो इसमें बीजा लेस ब्लाउज़ के साथ आई है, तो इसको अटैच कर लेंगे ऊपर इसमें ब्लाउज़ में। तो बॉटम पर इसको बीजा लेस को अटैच करना है हमें, ध्यान से इसको अटैच करना है। किनारी किनारी पे सिलाई चलाते हुए हमें इसको अटैच करना है। तो ये फिनिशिंग से हमें कंप्लीट कर लेना है। अटैच करने के बाद हम कर लेंगे इसे फिटिंग का सिलाई लगाएंगे इसमें। तो फिटिंग की हमारी ये बॉटम हमारा है ट्वेल्व इंच का है, ट्वेल्व का हाफ होता है सिक्स इंच। तो सिक्स इंच का मेज़र करते हुए हमें यहाँ पर निशान लगाना है। वैसे हमें फिटिंग ब्लाउज़ पर स्लीव्स को अटैच करने के बाद लगानी है, उसके बाद हम ये फ्लेयर्ड लगाएंगे, बट इसमें मैं आपको पहले ही इसमें फिटिंग करके बता रही हूँ। तो इस तरह से फिटिंग करनी है। फिटिंग की एक मैंने सिलाई लगाई है कच्ची। अब इसमें हम करेंगे फ्लेयर्ड एड। तो फ्लेयर्ड के लिए मैं पेपर कटिंग आपको करके बताऊंगी। तो पेपर कटिंग हमने ये पेपर लिया एक, इसको एक बार फोल्ड करेंगे, फिर एक बार और फोल्ड करेंगे, ये फोर लेयर बन जाएगी इसके अंदर हमारी। तो हाफ सर्कुलर स्लीव्स बनाएंगे हम। तो इस तरह से ये फोर लेयर बनने के बाद एक बार और हम फोल्ड करेंगे। तो हमारा कपड़ा हमने फैब्रिक इसमें नेट लिया था हाफ मीटर का। हाफ मीटर नेट में हमें इस तरह से फोल्ड करते हुए फोर एट लेयर हम इसमें बनानी है। तो इस तरह से हमारी एट लेयर कंप्लीट होनी चाहिए इसमें। एट लेयर होने के बाद इसमें हम करेंगे हमारी लेंथ का निशान। जितनी भी आप लेंथ चाहते हैं उतनी ही लेंथ वाइज इसमें आप सर्कुलर स्लीव्स ले सकते हैं। मेरी स्लीव्स है एल्बो वाली है लेंथ, उसके बाद की हमारी है इसमें। तो उसके लिए मैंने इसमें पूरा फैब्रिक में लिया था इलेवन इंच का।
तो सबसे बड़ी जो लेयर थी हमारी 11 इंच की थी और सेकंड हमने कट करी थी साढ़े आठ इंच की हमने कट करी है इसमें। तो इस तरह से हमें कट करनी है। ये हमारा बॉटम राउंड हुआ स्लीव्स का और इसके बाद ये हमारी हो गई इसके अंदर बड़ी वाली लेयर। जो बड़ी लेयर होगी उसे कट करना है। देन इसके बाद हमारा इसको अलग अलग कर लेंगे हम इसको। तो यहाँ से तो ये ओपन है, इस साइड से हम इसे कट करना है, क्लोज साइड जो है। तो यहाँ से अलग करने के बाद हमारी ये अलग अलग हो जाएंगी। अलग करने के बाद अब ऊपर का पार्ट है उसको हम कट करेंगे जहाँ पर हमने निशान किया है। तो ये हमारी छोटी वाली लेयर बन जाएगी फ्लेयर्ड। तो ये सर्कुलर हमारा छोटा बन गया है। छोटा सर्कुलर के बाद इन्हें अलग अलग कर लेंगे हम। तो ये हमारी दोनों हाथ की स्लीव्स की हो गए। हाफ हाफ सर्कुलर वाला हम बना रहे हैं इसमें ये, तो हाफ सर्कल बन गई है हमारे दोनों स्लीव्स की। और जहाँ पर भी फैब्रिक हमारा अटैच होगा उसको हम कट कर लेंगे इस तरह से। तो ये इस तरह से एक तो बड़ी लेयर हो गई और एक हमारी हो गई छोटी लेयर। तो डबल लेयर में हमारी इस तरह से ये बनानी है। तो फैब्रिक पर हमने नेट के फैब्रिक पर ये हाफ इंच हाफ मीटर का फैब्रिक है उसको लिया है। तो उसको इसी तरह से फोल्ड किया है जैसे मैंने पेपर को करके बताया आपको एट लेयर बनाते हुए। और लेंथ वाइज हमने सबसे बड़ी हमारी ली है इलेवन इंच की और इस तरह से सर्कल करते हुए हमें निशान लगाना है। तो ऊपर बॉटम पे किना नोक है, नोक पर हमें रखते हुए इसको इंच टेप को हमारी टेप को रखते हुए सेकंड लेयर करनी है हमें साढ़े आठ इंच की राउंड करनी है। इसके बाद ऊपर का हमारा जो बॉटम राउंड है स्लीव्स का उसके लिए हमने लिए साढ़े तीन इंच की। और कटिंग करने के बाद इसका निशान करने के बाद हमने मेज़र करना है। मेज़र करने पे हमारा आता है सिक्स इंच का, जो कि हमारा बॉटम राउंड आ रहा था ट्वेल्व इंच का है, सिक्स इंच उसका हाफ है, तो उसी तरह से आ रहा है। तो ये पेपर कटिंग मैंने की थी, ये ऊपर का टॉप था, ये बॉटम और ये लास्ट हमारा नीचे का। तो सबसे छोटी लेयर है ये हमारी और एक है बड़ी लेयर, तो इन दोनों को रखेंगे, बाकी हम ये हटा देंगे। अब इसमें से हम निकाल लेंगे, अलग अलग कर लेंगे दोनों स्लीव्स का। तो ये पार्ट्स दो दो हैं इनमें, तो दोनों को अलग कर लेंगे हम ये, और जहाँ भी फैब्रिक अटैच है उसको हम कट कर लेंगे ये। तो इस तरह से रखते हुए अब हम करना है इसको अटैच करना है इसे। तो एक के बाद एक को ऊपर रखते हुए अटैच करना है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें करने है इसकी साइड फिनिश करने हैं। तो साइड के लिए हम इसको बंद कर देंगे सिलाई लगाते हुए। तो दोनों की एक एक ही करेंगे हम सिंगल सिंगल लेयर लेते हुए, तो इस तरह से। और सेकंड हाथ की भी हमें इसी तरह से कंप्लीट करनी है। तो सबसे छोटी लेयर पे लगाई, देन उसके बाद लगाई हमने बड़ी लेयर पे साइड की सिलाई। तो ये किनारियाँ हमको सिलनी है। इसके बाद हम इसको करेंगे सीधा।
सीधा करने के बाद छोटी वाली लेयर को हम ऊपर की साइड रखेंगे, तो इसको इसके अंदर डालेंगे और ये इस तरह से हो गई। और दोनों की जो ये ऊपर की किनारियाँ हैं उन्हें साथ में पकड़ते हुए इस पर सिलाई लगा देंगे, जिससे कि हमारा ये नेट का फैब्रिक लगाने के बाद इधर उधर ना किसकी, या लगाते समय भी हमारा ये इधर उधर ना किसकी सिलाई करते समय स्लीव्स पर, स्लीव्स के बॉटम पर अटैच करते वक्त। तो इसको हम पहले दोनों को एक साथ सिल लेंगे। इसके बाद हम लगाएंगे हमारे स्लीव्स के बॉटम पर इसको। तो देखिए लुकिंग वाइज ये हमारी इस तरह से होगी स्लीव्स। कंप्लीट करने के बाद हमें इस पर करनी होगी पिको। तो अब हम ये लगाएंगे हमारी स्लीव्स पर। तो स्लीव्स पर बॉटम से हमारा जो सिलाई का निशान था, जहां हमने इसकी फिटिंग की सिलाई लगाई है, तो वहां से हमें इसको स्टार्ट करना है और पूरा राउंड में सिलाई करनी है। तो इसे हम करेंगे, ये हमारी सिलाई का है और इसकी सिलाई जो हमने लगाई थी लेयर की, तो इस तरह से ओपन करते हुए हमें इसको रखना है और पूरा राउंड में इसको सिलाई करनी है। तो इस तरीके से हमें रखते हुए इसको अटैच करते हुए इसकी राउंड में सिलाई करनी है हमें। तो पूरा बॉटम राउंड हमें इसी तरह के इसी तरीके से हमें इसको सिलना है। तो फ्रेंड्स बहुत ही इजी है ये लगाना और बनाना। मैंने इसको कटिंग भी आपको बताई। तो देखिए फ्रेंड्स, रेडी होने के बाद हमारी स्लीव्स ऐसी लग रही है। I hope मेरा वीडियो आपका, आपके लिए कुछ काम कर रहा होगा। Please subscribe my channel.